मैं तो एक डिटेक्टिव हूँ, लेकिन असली स्पाई ये है, बॉलिवुड स्पाई, प्लीज सब्सक्राइब, पीका पीका नमस्कार दोस्तो, मैं हूरा हूल भोज, जहां पर मैं अकसर आपको एक बात बोलता हूँ, कि बॉलिवुड स्पाई आप लोगों का चैनल है, आपके लिए चैनल है, तो भाई वहां पर इस बात को मैं पूरा भी करता हूँ, आप लोग कमेंट सेक्शन में अवेंजर्स के ज संकेत महात्रे, राहूल भो, संकेत महात्रे, तो फाइनली, बॉलिवुड स्पाई के स्टूडियो में पढ़ार चुके है, संकेत महात्रे, थांक यू सो मुछ, आपको यहां पर देखके, और प्लस, पब्लिक डिमांड इतनी है आपकी जादा, क्या कहेंगे आप, संकेत मह बहुत खुश हूँ, I mean, fans have always supported me, बहुत appreciate करते हैं काम को, और उनी की वज़े से encouragement मिलती है कि और बेटर से बेटर काम करते जाओं, यह बहुत हाली में, this has become like a huge advantage to artists, जने पता चल जाता है, immediately feedback मिलता है, कि कौन सा काम पसंद आ रहा है, कौन सा काम पसंद नहीं आ रहा है, क्या पसंद नहीं आएगा, I mean, this kind of support, correct, Sangeet भाई, देखे हमारा यह रिवाज है, और यह रिवाज आपको पूरा करना पड़ेगा, हम जो भी voice over artist से, उनसे पहले dialogue बुलवाते हैं, कि फेवरेट करेक्टर का, तो आप शुरुवात कीजिए, मैं पहले लिकिन पहले लिकिन पहले street slang type का बनाना था, तो एक बहुत उसका famous dialogue यह बन गया कि, माउशीची है, अब यह कौन है, which was actually, जगुदादा की लाइन है, हमने उधार ले ली फिल्म के लिए, और बहुत चली, और उसके अलावा, another favorite character is Ben 10, जो एक, जब मैंने शुरुवात की थी, उसकी तो विलन की audition के ल विलन की आप खावाज, बहुत यंग, teenager, excited. हाई, मेरा नाब बैन है, Ben Tennyson, it's hero time. वाउ, तो एक भूल अलग रेंजम है. संकेत भाई आप मानेंगे नहीं कि अवेंजर्स के इतने इंटर्व्यूज आप देखेंगे हमाई चैनल बें तो उसमें यही था कि संकेत महातरी को बुलाओ संकेत महातरी को लाओ मैं अपने अडिटर से डिसकस किया तो उन्होंने कहा कि उनका तो सिफ आ करके ऐसा बहुत ब जो उनफोर्चनेटली थौर रागनरॉक में मर जाता है तो थौर रागनरॉक में हेला उसे मार देती है और मुझे कॉल आया था कि सर आपकी लाइन मतलब लाइन होंगी ना नहीं सर एक ही लाइन है आपकी तो मैं था मुला क्या लाइन है तो घ्या है आज क्ग्ड़ आज कि अभी रिसेंटली वन एंड गेम केम अभी आभी आम गोई ट्राइन आवाइट पॉइलर्स मैं बताऊंगा कि एंड गेम में होकाई का जो चारेक्टर था जो अब तक जैसे चला रहा था वो एंड गेम तक आते आते एक अलग सा मोड ले लेता है वो एक रॉन से डार्ग ज करनी होगी इसके लिए कि इसकी शेड चेंज हो चुकी है और तब उन्होंने मुझे अप्रोच किया और आई ट्राइड इट आउट और बहुत ही अमेजिंग कॉंसेट था मजा आया क्योंकि ऐसी फिल्म में एक रोल करना जिसमें इतने सारी लेजेंड काम कर रहे हैं आम आ जहां पर मैंने अमेरिका एक फिल्म के लिए ट्राइड किया था बट दबस अर्ड़ी टोल कि दे व गइंट आउट किया था तो वो थोड़ा सा बट था इंग वेर लॉड फोचल मीडिया है पोल्सों लिए अगोफ बट ऑट हुकाय वेंडर्फूल एक्स्पिरिंस बहुत मज़ा आगया मज़ा आगया फाइनली फिल्म देख ली हां कल ही इंफाक्ट हमारे लिए डिस्नी और मावल केप्ट स्पेशल स्क्रीनिंग मार्टिस के लिए और सारे अर्टिस महीं मिल गए सब कह रहे थे बॉलिवूड स्भाई में इंटर्व्यू दिया है तो मैंने का मै बहुत खुश थे अपनी अपनी पर्फॉर्मेंस दूसरों की पर्फॉर्मेंस देख कर और मुझा लग रहा है कि ऑडियन्स भी बहुत अप्रीशेट कर रही है थे हिंदी डब वर्जिन जीज रूइंग वेल करेक्ट के सग्यत भाई हमने मतलब सुना और आपकी जो जर्णी कैसी रही थी कैसे हुई शुरुवात दर्शकों को बताएं क्योंकि विक्की में बहुत कम है मुझे बहुत पसीना बाहना पड़ तो एक्ट्रोनिक्स इंजिनियरिंग करनी पड़ी करनी पड़ी कहूंगा क्योंकि घर से हमेशा ये था कि एक बैक अप होना पहले से थेटर वगरा में इंटरेटर काफी करता था था तो एंगने इंजिनिरिंग करने के बाद भी मैंसोचा की मादब सपने आते थे कोई बोल रहा है या या माक्रोव रिपेर कर दो या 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 ट्यूबलाइट करना मुझे नहीं आता थे तो मैं डार से कहता था कि कु अबर ऐसा हुआ कि Client आ गए उन्हें कोई एवी करनी थी बच्छों की और आर्टिस नहीं आया और बहुत डेस्परेट हो गए थे तो देन आई ट्राइड आउट एक तोते की आवाज थी उन्हें बहुत पसंद आई फिर और एक दो करवा है वो भी अच्छे लगे फिर उन् कर दिये अपने आप से कॉल जाने लगे मेरा स्टूडियो अनफॉर्चनेटली विक्रोली में था काफी सारा काम अंधेरी में होता था छे महीने एक साल के दूरेशन में है अधु शट डाउन स्टूडियो क्योंकि यहां से इतने सारे कॉल जाने लगे आई थिंक प्राइम वो हेल्प कर गया पुश करने में मुझे वो डिसिप्लिन हेल्प कर गई लाइंगविच की इंपोर्टन्स या बात करने का रवया वॉल्यूम पर कंट्रोल यह सारी चीजें हेल्प कर गए बट अफकॉस डबिंग सीखनी पड़ी काफी स्ट्रगल थी शुरुआत में पहल प्रंगला जहां सब सेखने का मन था क्ईकर काही कि सिप्रायु और अटा था तो भॉट jsem यहां सब सीखना था तो सब कोछ किया मैंने मैंने आव डबन आड़ तेली ब्रैंड umphम कमरिशेल मैंने अभी हाली में बही किसी को बता रहा था कि कि क्रावड सपेशलिस होते हैं ज और यह जो आवाजे आती हैं audience वगरा कि एक group of voice artists होते हैं जो create करते हैं अगर हम कोई scene देख रहे हैं जहाँ for example एक सब्जी मंडी है तो जो सब्जियां बेच रहे हैं लोग जो खरीद रहे हैं यह जो background में आवाजे चल रहे हैं जहाँ जो सारी आवाजे create की जाती हैं जहाँ एक group of voice over artists होते हैं जो crowd specialist कहते हैं या crowd artist जहने कहते हैं तो वो भी मैंने किया मैंने wanted film में अगर आप पता नहीं कहां बट कहीं पीछे गुंडों की आवाजों में या सबजी वालों की आवाजों मेरी आवाज है जी हां तो वो भी मैंने किया था क्योंकि एक point था जब मुझे सब कुछ सेखना था और मुझे लगता है कि वही करने से आपका craft better हो सकता है तो वहीं से धीरे धीरे शुरुआत करके फिर जैसा कि मैंने कहा Ben 10 की opportunity आई और मैंने विलन के लिए audition दी थी और हीरो के लिए भी try out किया वह पसंद आई उन्हें और उसके अलावा Ben क्यूंकि 10 aliens में convert होता था Ben Omniverse में तो मैंने तब बहुत excitement थी और मैं it's hero time बोलते बोलते हैं से हाथ मार देता था मेरी घड़ी पे जिससे माइक वगरा हिल जाता था और अबर जाते है तो men I ended up doing 11 voices or Well I think was my biggest break जहां से शुरू आथ ही इसके भाद फिर दीरे फिल्म्स, Discovery, Travel and Living यह चीज निष्यज भी हिर South to Hindi to Hello it's a very recent thing. Okay. But it's been about 11 years of May I program but more than a hundred films I guess I'm more than a hundred film a very short time I do you are you're absolutely right in a very short time South to Hindi films ने ऐसा पिकप किया, and the fans loved it so much, there was a lot of work that came my way, and a lot of actors, I think the count has gone to about 14 or 15 heroes, जिनकी वोइस दे चुका हूँ, which is phenomenal, considering how people are liking it still, and अभी भी messages आते हैं कि, you know, Allure Junior, Mahesh Babu, Junior NDR, Ram Charanji, इन सब की, so हमें बहुत पसंद है, हमें बहुत पसंद है, which is exciting, as an actor, क्या वात, क्या वात है, सगित भाई, यह process कैसा होता है, मतलब voice dubbing का, कुछ process है, थोड़ा से, बिल्कुल, so voice dubbing, कई लोगों को लगता है, कोई किसी को कह देता है, कि तुम्हारी आवाज अच्छ है, तुम ट्राइ कि नहीं करते है, तो, मैंने personally मुझे पता है, कुछ लोग अपने headphones पहने हुए है, आपके एक can में आपको original dialogue सुनाई दे रहा है, अगर English to Hindi film है, for example, आप English सुन रहे हो, एक can में आपको अपनी आवाज आ रही है, आपके सामने एक script है, जिस पर lines है, आपके सामने एक actor screen पर perform कर रहा है, आपको वो सुनना है, lines सुननी है, Hindi की lines उसको match क करनी है, उसका voice सुनते हुए अपनी voice उस पर overlap करनी है, और मैं जितना बोल रहा हूँ है, उससे भी थोड़ा सा complicated है, तो this point is a little difficult, यहाँ पर आके काफी लोगों ने back out कर दिया, कि यह नहीं लगा था, मुझे लगा था कि कुछ होगा, मैं पढ़ लूँगा, हो जाएगा, त आप मेरा खून कर रहे है, या कोई fight scene चल रहा है, या comedy चल रही है, तो हम set पर है, वो props है, वो environment है, वो लोग है, आसपास, हम naturally acting कर रहे है, स्टूडियो में एक अंधेरा कमरा है, कोई बंदा भीचे से बोल रहा है, सर माइक क्रॉस हो रहा है, सर अभी सीधे खड़े रही है और ये हो रहा है, ब्लो आ रहा है थोड़ा सा, उसमें आपको वो environment create करना, वो intensity लाना, कि जैसे राजिश जी का emotional scene था in Avengers, या Captain America के इतने सारे emotional scenes, तो वो वहीं पर खड़े रहे के अंधेरे कमरे में माइक पर डिलिवर करना, जो उन्होने वहाँ on set किया है, जो अभी भी मु कर रहे है, इस ब्रिंग अबाट अ हुग चेंज, मुझे लगता है, अब इंडियन voice industry is at par with international standards, because we are making that kind of business also in terms of all the projects that are coming in, and companies are looking at it seriously, बहुत अलग नजरिये से देखा जाता है, बहुत अलग नजरिये से देखा जाता है, बहुत अलग नजरिये से देखा जाता है, बहुत अलग बहुत अच्छी तरह से projects किये जा रहे है, तो I think it's about time now that we consider ourselves to be at par with voicing industries internationally, संकेर भाई, चैलेंजे कही आपने मुझे बताया कि, कि अंधिरय कम रहा होता है, इसके अलग और क्या चैलेंज होता है, मतलब क्योंकि, as an actor कि, अगर मैं बात क्लों, तो actors कहते हैं कि हमें, मतलब मान बहुत ही harsh करकबर weather भी आते हैं, आपके उसमें क्या-क्या और challenges होते हैं, मैं आपसे कहूंगा कि challenges बहुत role specific होते हैं, अभी Deadpool में जो मुझे challenges आए, वो Martian के challenges से बिलको लग थे, for example, Deadpool का character, Ryan Reynolds in person, एक बहुत ही funny person है, बहुत सारी line है improvise कर जाते हैं, अब हिंदी में जब उसे adapt कर रहे थे, तो हम भी कई jokes try कर रहे थे, उसे localize करने के लिए, Indianize करने के लिए, और ऐसा होता था कि उस बंदे ने बोला इतना है, कि हर एक जोक के लिए हमें 2-3 options के jokes तयार करने पड़ते थे, अगर वो जोक फिल्म में कही रिपीट हो रहे तो वो सारे options लेने पड़ते हैं इस लिए लिए दूबिंग 3-2 films, एक साथ, क्यूंकि कॉंकि कॉंसा जोक वर्क करेगा, फिर वो तीनू कट सम सुनाते थे लोगों को, वो रखना, वो हमारा था, तो तो यहां था रहा है, तो धीरे धीरे वो वीक होता जा रहा है, तो उसकी वोईस में वो वीकनेस का ग्रा पॉइंट से, that was a different challenge, अब Avengers की बात कर रहे हैं हम तो जो पहले ही मुझे ब्रीफ दी गए थी और जिसका ब्रीफ के अलावा भी जब फिल्म जैसे आप देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि उसके साथ कुछ चीजे होती है, कुछ हाथ से होते हैं, जिससे वो बंदा एक बहुती डार्क पात पर चलने लगता है, तो वो ग्राफ लाना, जो हाथ सों से पहली की उसकी आवाज है और उसके बाद जो एक बदलाव आता है, ठहराव आता है, उसके आवाज में समझ आ जाती है, एक गुसा अंडर ले है उसका, तो वो लाना, so that was the challenge for that, तो हर प्रोज challenge for every artist, yes, okay, आपने तो मतलब बहुत सारे characters करें, लिटरली है, बहुत सारे characters करें, तो इन characters के बीच में अगर मैं बात करो, तो differentiate करना, उन्हें समझना, और फिर उसके according voiceover करना, तो ये process कैसे रहता है, plus क्या-क्या चीजों का आप ध्यान रखते हैं, और ये जो भी आपके producers हो होते हैं, music, जो voiceover producers होते हैं, वो आपके कितनी help करते हैं, plus ये जो dialogue writing होती है, तो इसमें आप input डालते हैं, या पिर already script जो है बनी होती है, एक proper product अगर बनाना है, जैसी कि एक Avengers जैसी film है, तो उसमें बहुत सारी teams हैं, जो एक साथ काम करती हैं, voice artists उन teams का एक part है, उसके कायदा लिखते हैं, उसके बाद mixing engineers होते हैं, जो सब को एक साथ लाकर effects और sound को mix करते हैं, voice के साथ, तो all this is part of one team, एक studio जो सब कुछ handle करता है, अब आपके जो सवाल है, उनका जवाब देने के लिए मैं कहूंगा कि script हमें दी जाती है, depending on project to project, उसमें improvisation कितना करना है, वो artist or director का call बन जाता है, मतलब आप भी उसमें शामिल होना ही पड़ता है, जैसे for example, Deadpool की अगर हम बात करें, तो उसकी script was written very well according to a writer's standpoint, या एक standard script जैसी होती है, उसमें very well written, लेकिन उसमें improvisation बहुत सारा करना पड़ा, क्योंकि उसका, उसकी requirement अलग थी, उस film की requirement काफी अलग थी, तो अच्छा ये try करते हैं, and it was very funny, जब हमने try की, we try the jokes out, मैं बोल के देखता हूँ, फिर immediately laughter अगर आता है, तो हम में पता है कि, you know, this is what is happening, पर, तो improvisation तो obviously जरूरी होती है, कई बार ऐसा होता है कि, बहुत सारी super hero films हैं, for example, उनका एक comic book origin है, या उनकी एक अलग backstory होती है, और में पता नहीं होती है, या किसी और ने देखी होती है, तो वो समझना, वो track लगाना, वो सारी चीजें भी detailed है, क्योंकि audience बख्षती नहीं है, audience बहुत sharp है, and especially the dubbing audience is very very sharp, वो बहुत detail में देखते हैं, हर film को समझते हैं, वो voice को पकड़ते हैं, which is like the most important thing, जो हैरान कर देती है आज भी कई voice artists को, क्योंकि उनसे ज्यादा, मतलब मुझसे ज्यादा मैंने कियो है काम का चिथा लोगों के बास है, which is a good thing, but तो इसलिए काम में हमें भी कोई धील देकर बिलकुल नहीं चलता, तो हर एक, जैसा कि मैंने का हर एक team member, अपना काम बखू भी करता है, which is how a product like Avengers Endgame comes out, जो completely polished film है, जो कई तरह के feedback लेकर, कई तरह के rework करके फिर बनाई जाती है, ओके, ओके, संकेत भाई, अगर मैं बात करो, Deadpool 1 में आपकी आवास थी, उसे बहुत अच्छा response मलता है, ठीक है, Deadpool 2 जब आती है, हम अचानक से सुनते हैं, यह क्या, संकेत महातरे को change कर दिया, मतलब यहां पर replace कर दिया, और यहां पर Ranveer Singh की आवास आकी, मैं जानना चाहता हूं कि उस वक्त पे आपको audience की तरफ से क्या reaction मिला था, प्लस मैं यह भी जानना चाहता हूं कि आपका क्या reaction था जब आपने यह कहानी, मतलब यह सोना कि Ranveer Singh is doing this, तो basically I just want to know that entire face, Deadpool 1 बहुत successful रहे, which was actually a surprise for everybody, because it was expected नहीं था, क्योंकि वह अधी as a superhero film, बहुत ही off film थी, त्यसे superheroes generally होते हैं, अच्छा character, अच्छा कान करने वाले, exactly, so this was a very anti-hero sort of a zone, पर वो बहुत चल गई, बहुत अच्छा response मिला मुझे, कई लोगोने comments किये, कई लोगोने messages भेजे, और बहुत अप्रेशित की गई, so when Deadpool 2 came, मुझे अप्रोच किया गया, and we started work on it, film डब हुए, trailers अगर आगया, लोगोने बहुत पसंद करना शुरू किया, trailers को, and then the studio took a call, which was a marketing call, I think, की, they want to get the celebrity on board, और, unfortunately for them, I think, वो बाक्फाय हो गया, एक बार पहले भी ऐसा हो चुका है, जासा कि हमने बात की दिस इविल वार के दौरा, पर इस बार वो इतने वहमेंटली, आपोस किया गया, लोगोने, अब सोशल मीडिया एक ऐसा जरिया है, जिससे आप सीधे किसी से भी बात कर सकते हो, तो उस trailer के नीचे ही लोगों ने लिखना शुरू किया, कि हमें ये पसंद नहीं है, और, you know, संकेत मात्रे को वापस लाईए, और आपने असा क्यूं किया, अब obviously ये marketing call होते है, मुझे आज भी लोग सवाल पूछें, ये film आके साल भर हो गया होगा, I think ज्यादा, मुझे आज भी लोगों के message आता है कि sir आपने Deadpool 2 क्यूं नहीं कि, आपने क्यूं नहीं कि, तो obviously ये, ये मैं बताना चाहूंगा सबसे कि, ये artist का call नहीं होता, ये हमारे हाथ में नहीं होता कि हम कौनसी film करें या ना करें, obviously हम interest जटा सकते हैं, हम बता सकते हैं कि हम audition देना चाहते हैं, but वो select करना studio के हाथ में होता है, nationally, internationally, जो ही उनके representatives हो, तो ये मेरी चॉइस तो नहीं हो सकती कि मैं करूं या ना करूं, this is obviously a studio call, but I am very thankful कि, लोगों ने artist को support किया, because at the end of the day, अगर हम voicing project की बात करें, तो replacement अभी justified होगा, जब एक voiceover artist को एक अच्छे voiceover artist से replace किया जाए, you know what I mean, अगर मैं acting कर रहा हूँ, और एक film है, जिसमें, मुझे ऐसा लगता है कि कोई tailor है, जो perfect character है, तो मैं उस tailor को cast कर दूँगा, because वो suit करता है, अगर मुझे लगता है कि किसी के आवाज है, उस tailor की आवाज अच्छी है किसी voice project में, तो मैं उससे cast कर लूँगा, अगर मैं face के लिए voice replace करूँ, तो वो equation अब audience को hazard नहीं होता, which is a trend that I have noticed, और ये मेरे साथ सिर्फ नहीं हुआ है, I think मेरा किसा जो था वो काफी publicized किया गया, but there are several artists, जिनके projects के साथ ऐसा हुआ है, unfortunately, और, sometimes it's sad because कोई-कोई film में आपके दिल के काफी करीब होती है, but what was your reaction? honestly, I was a little put off by it because Deadpool में बहुत महनत होती है, तो, you know, the kind of effort जो हम लोग डालते हैं कैसी film में, जो straightforward नहीं है, जो, like I told you, it's equal to three films, because बहुत लाइने हैं, बहुत रीवर्क हैं, हमारे ही जोक्स पर काफी काम करके उनने पॉलिश करते हैं, बन जाती है, किसी को सुनाते हैं, वो कहते हैं कि अच्छा ये नहीं काम कर रहा है, वो नहीं तो फिर से की जाती है, so, you know, that kind of महनत, जब रिप्लेस हो जाती है ओवर्नाइट, तो, obviously, दर्थ बुरा तो लगेगा, I mean, so, that happened, but you move on, and you, you know, keep hoping कि अच्छे प्रोजेक्स आएं, और आप महनत करते रहें, और काम होता रहें, और, obviously, like I told you, आपके चैनल के थूँँ, जैसे YouTube के comments के थूँ वगरा, पता चलता है कि लोग, हाला कि आपने सिर्फ एक ट्रेलर किया था, पर लोगों ने appreciate किया है, और वो चाहते हैं कि आप आगे, you know, ऐसा ही काम करते रहें, तो that, उससे ज़्यादा क्या मांगूँगा, as an artist, I mean, जन तक आप यार सबसे बड़ा है, बहुत सबसे बड़ा, obviously,